Test number six question number twenty one से स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट वीडियो में आपने ट्वेंटी वन क्वेश्चन, ट्वेंटी टू से स्टार्ट करेंगे, ट्वेंटी वन तक हम लोग फर्स्ट वीडियो में कर चुके हैं। A loss of twenty percent is incurred when six article are sold for one rupee. एक रुपये मीन्स एक रुपये, है ना। जब एक रुपये में छह वस्तुएं बेची गई तो बीस परसेंट का क्या हो गया, हानि हो गया। अब देखो ये क्वांटिटी और प्राइस वाला क्वेश्चन है, तो हमने यहाँ लिख दिया क्वांटिटी और यहाँ लिख दिया प्राइस, और यहाँ हम क्या लिखते हैं, क्रय मूल्य, और यहाँ विक्रय मूल्य। तो इसने क्या कहा कि जब छह चीजें उसने एक रुपये में बेचा है, सेलिंग प्राइस है ना, जब छह चीज उसने एक रुपये में बेचा तो बीस परसेंट का लॉस हो गया। बीस परसेंट लॉस का मीनिंग क्या हो जाएगा, बीस परसेंट वन बाई फाइव होता है ना, और नीचे क्या होता है हमेशा क्रय मूल्य सीपी। तो पांच रुपए की चीज का इसका मतलब उसने एक रुपये लॉस करके चार रुपये में बेच दिया है, ठीक है ना। लेकिन उसने बेचा तो एक रुपये में, ये हमें एक रुपये चाहिए क्रय विक्रय मूल्य, तो इसको वन कैसे बनाओगे, चार से डिवाइड करके, तो यहाँ भी चार से डिवाइड कर दो। इसका मतलब यही छह चीज उसने खरीदा कितने में था, फाइव बाई फोर में। क्वांटिटी को मैंने सेम रखा है, है ना। छह चीजें इसने इतने में खरीदा और छह चीजें एक रुपए में बेचा तो उसे बीस परसेंट का लॉस हो गया। अब कहता है कि यदि उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, to gain twenty percent how many articles sold for one rupee, तो एक रुपए में वो कितनी चीजें बेचे। यहाँ पे पहले वो छह रुपए छह चीजें एक रुपए में बेचता था तो बीस परसेंट का लॉस होता था, ठीक है ना यहाँ पे। तो अब मुझे यही छह चीज को मैं बीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेचता हूँ, ठीक है ना। तो बीस परसेंट का प्रॉफिट यानी पांच की चीज मैं छह रुपए में बेचूंगा, है ना। लेकिन मेरा सामान तो फाइव बाई फोर का है ना कॉस्ट प्राइस, मैं इसको फाइव बाई फोर करता हूँ तो यहाँ भी सिक्स बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये कट के आ जाएगा टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, तो ये आ जाएगा थ्री बाई टू रुपीज़, ठीक है। इसका मतलब यदि वो छः चीज़ें थ्री बाई टू रुपीज़ में बेचे तो उसको प्रॉफिट हो जाएगा बीस परसेंट का। लेकिन क्वेश्चन कहता है एक रुपए में कितने बेचे, ये तो थ्री बाई टू रुपीज़ है ना, ये तो थ्री बाई टू रुपीज़ है ना, एक रुपए का पूछ रहा है। तो भाई थ्री बाई, हम ऐसे लिख सकते हैं ना, थ्री बाई टू रुपीज़ में वो छः चीज़ें बेचता है तो एक रुपये में कितना, यहाँ इसको एक बनाना है तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ, टू यहाँ पे थ्री नीचे में, तो यहाँ पे एक रह जाएगा, तो यहाँ या तीन से काट दो ना इसको, तीन दूनी छः और दो दूनी चार, तो एक रुपये में कितनी चीज़ें वो बेचे, चार चीज़ें। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट जो मैंने ये चार क्वेश्चन लिया है ना, ये चार क्वेश्चन बड़े क्वेश्चनों का एक छोटा पार्ट बन के आता है कभी, और छोटे क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है। और ये चारों जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये आपको आना चाहिए। देखो पहला क्या कहता है, on selling twenty oranges again equal to the cost price of five oranges. कह रहा है जब वो बीस संतरों को बेचता है, हिंदी वाले हिंदी में देख लो, हिंदी में इसका साइड टाइपिंग नहीं है, हाँ नहीं है।
बीस संतरों को जब एक रुपए, बीस संतरों को बेचने पर पाँच संतरों के क्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है तो हमें लाभ प्रतिशत निकालना है, ठीक है। अब देखो, कभी भी जब क्वांटिटी आ जाए, वस्तुओं की संख्या, तो हमेशा हम नीचे क्या लिखते हैं प्रॉफिट लॉस निकालने के लिए। यहाँ तो प्रॉफिट हो रहा है, ये तो हमें पता है। प्रॉफिट निकालने के लिए या लॉस निकालने के लिए, जैसे पैसा गिवन होता है तो हम नीचे लिखते हैं सीपी, है ना, क्रय मूल्य। लेकिन यदि क्वांटिटी दिया हो तो सेलिंग क्वांटिटी, बेची गई वस्तुओं की संख्या लिखते हैं नीचे। तो बीस वस्तुएँ बेची गई, पाँच का प्रॉफिट हुआ, काटोगे तो वन बाई फाइव आ जाएगा, पांचों के बीस, यानी कि twenty, one by four twenty five percent होता है ना, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लो जिसको नहीं पता, twenty five percent, twenty five percent का इसे प्रॉफिट हो गया। क्लियर। अब नेक्स्ट पे आ जाओ। ऑन सेलिंग ट्वेंटी ऑरेंजेस, बीस संतरों को बेचने पर लॉस हो जाता है पाँच संतरों के क्रय मूल्य के बराबर। सेम क्वेश्चन है जैसा ट्वेंटी थ्री था, बस इसमें लॉस है। तो भाई जब बीस संतरों को बेचा और पाँच का लॉस हो गया तो पाँच ऊपर लिखता हूं, तो वन बाई फोर, तो आ गया ट्वेंटी फाइव परसेंट लॉस। अब यहां पे ये लॉस हो गया ट्वेंटी फाइव परसेंट, समझ गए। वहां पे ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट था, यहां ट्वेंटी फाइव परसेंट लॉस है ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में। अब इसमें एक देखने वाली बात यह है कि यहाँ पे कॉस्ट प्राइस पे जब प्रॉफिट या लॉस होता है ना, यहाँ कॉस्ट प्राइस था ना, ये क्रय मूल्य पर जब प्रॉफिट और लॉस हो, लाभ और हानि हो, ठीक है, तो हम इस तरह से करते हैं। लेकिन सिचुएशन बदल जाता है यदि सेलिंग प्राइस आ जाए। जैसे ये देखो, ऑन सेलिंग ट्वेंटी ऑरेंजेस, बीस संतरों को बेचने पर पाँच संतरों के सेलिंग प्राइस के बराबर, विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। बीस संतरों को बेचने पर पाँच संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो हम क्या करेंगे, यहां बीस लिखेंगे, लिख दिया। पाँच संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हो रहा है, तो जब भी विक्रय मूल्य पर लाभ हो, सेलिंग प्राइस पे लाभ हो, तो वो आप यहाँ पे माइनस करोगे। लाभ में माइनस करते हैं, प्रॉफिट में माइनस करते हैं, और हानि होता है, लॉस होता है तो प्लस करते हैं, और वही पांच ऊपर लिखेंगे। तो फाइव बाई फिफ्टीन आ जाएगा। इसे यदि आप काट दोगे तो वन बाई थ्री आएगा, जो कि आएगा thirty three one by three percent. यहाँ पे मैंने इसको पॉइंट में दे रखा है thirty three point three three percent, ये आ जाएगा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, आपको आना चाहिए ये। ऑन सेलिंग बीस ऑरेंजेस, बीस संतरों को बेचने पर हानि होती है पांच संतरों के सेलिंग प्राइस का, सेलिंग प्राइस है तो बीस संतरों को बेचा और हानि हुआ है, इस बार तो लॉस हुआ है ना, तो जितने का लॉस हुआ है वो ऐड होगा प्लस में। देखो लाभ में प्लस करते, हाँ माइनस करते हैं और हानि में माइनस प्लस करते हैं, क्योंकि देखो यदि मैं बीस रुपए का कोई चीज बेच रहा हूँ, उसमें पांच रुपए मेरा लाभ है, तो मेरा सामान था कितने का, पांच रुपए कम, पंद्रह रुपए का था, इसलिए प्रॉफिट में माइनस करते हैं और लॉस में प्लस करते हैं। और ऊपर वही पांच लिखेंगे तो पांच अपॉन पच्चीस आ जाएगा। इसे यदि हम काटेंगे तो वन अपॉन फाइव आएगा, जो आप ट्वेंटी फाइव परसेंट लिख सकते हो। ठीक है, बहुत ही अच्छा कंसेप्ट, बहुत ही टेस्टी कंसेप्ट, ऐसे कंसेप्ट आपको आने चाहिए, आप क्वेश्चन जल्दी कर पाएंगे। और इधर उधर बिना समझे हुए ना किसी कंसेप्ट को मत रटा करो, नहीं तो दिक्कत होगी आपको। Twenty seventh question, a merchant find his profit as twenty percent of the selling price, find his actual profit. कह रहा है एक व्यापारी बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है विक्रय मूल्य पर, तो उसका लाभ क्या होगा वास्तविक। सुनो, हमेशा वास्तविक लाभ विक्रय मूल्य पे नहीं क्रय मूल्य पे होता है। हमेशा हमारा जो रियल प्रॉफिट होता है वो कॉस्ट प्राइस पे होता है, जितना पैसा आपके जेब से लगा हो चीज को बनाने में, क्रय मूल्य और ये विक्रय मूल्य, ठीक है। तो इसने कहा बीस परसेंट प्रॉफिट, तो भाई बीस परसेंट क्या होता है, वन बाई फाइव। अभी ये प्रॉफिट जो बीस परसेंट है किसका है, सेलिंग प्राइस का, जिसका कहता है ऑफ, वो हमेशा नीचे होता है, हमेशा ये ध्यान रखना। तो पांच रुपए में जब वो बेचता है, सेलिंग प्राइस होता है, बेचता है, तो एक रुपए का इसमें उसका क्या है, प्रॉफिट है। तो इस पांच में एक रुपए प्रॉफिट है, तो सामान रहा कितने का होगा, चार रुपए का। भाई चार रुपए का सामान था, एक रुपए प्रॉफिट लिया, पांच रुपए में बेच दिया। क्लियर। अब हमें रियल प्रॉफिट निकालना है, तो भाइयों रियल प्रॉफिट जब भी आप निकालते हो तो नीचे लिखते हो क्रय मूल्य, कॉस्ट प्राइस, ठीक है, चार रुपए, और एक रुपए का profit one by four, one by four कितना परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट। क्लियर। तो हमने यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ वन बाई फाइव मैंने पच्चीस परसेंट लिख दिया, ये सब बीस परसेंट है, बीस परसेंट होगा ना, ये थोड़ा ध्यान देना, वन बाई फाइव बीस परसेंट होता है। चलो twenty eight, apply to a bill of one lakh, the difference between the discount of forty percent, thirty six and four percent successive discount is what? कह रहा है एक लाख रुपए का एक बिल है। अब दुकानदार कह रहा है भाई साहब यदि या तो आप चालीस परसेंट का डायरेक्ट डिस्काउंट ले लो इस बिल पे, या दो सक्सेसिव डिस्काउंट ले लो, एक छत्तीस परसेंट का और एक चार परसेंट का, ठीक है ना। मतलब आपको एक डायरेक्ट डिस्काउंट दे रहा है चालीस परसेंट का और एक छत्तीस और चार परसेंट का आपको वो दे रहा है सक्सेसिव डिस्काउंट, ठीक है ना, क्रमागत बट्टा छत्तीस प्रतिशत और चार प्रतिशत का, ठीक है। देखो जब भी, अब आप ही बताओ, यदि मुझे कोई दुकानदार चालीस प्रतिशत का एक डायरेक्ट डिस्काउंट दे और एक छत्तीस और चार परसेंट का सक्सेसिव डिस्काउंट दे, कौन सा लेना बेटर होगा? हमेशा डायरेक्ट डिस्काउंट लेना बेटर होता है। जबकि देखो चालीस ये भी है, छत्तीस चार चालीस ये भी है, ठीक है, लेकिन ये जो सक्सेसिव डिस्काउंट है छत्तीस और चार, ये एक्चुअल में कितना परसेंट है? यदि दोनों का आप इक्वल निकालोगे तो क्या होगा, thirty six plus four minus thirty six into four upon hundred percent. तो ये एक्चुअली चालीस परसेंट से कम है, क्योंकि देखो छत्तीस और चार चालीस तो ये हो जाएगा, और ये, ये वाला फैक्टर माइनस भी तो होगा, तो ये चालीस से तो कम होगा, तो भाई चालीस परसेंट से कम डिस्काउंट क्यों लेंगे हम, हम तो चालीस लेंगे, ठीक है। तो दोनों का डिफरेंस बोल रहा है, तो इन दोनों का हम डिफरेंस निकाल लेते हैं। देखो ये चालीस है, माइनस कर दो ये, तो जब आप इसको माइनस करोगे छत्तीस चार चालीस ये और माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, छत्तीस into four upon hundred percent, ये चालीस चालीस उड़नछू हो गया, ठीक है। तो thirty six into four upon hundred into percentage हटाओ और नीचे हंड्रेड, ठीक है। तो उस बिल का इतना निकाल दो, एक लाख का आप इतना परसेंट निकाल दो तो आपका क्या निकल जाएगा कि उसने डिस्काउंट कितना दिया। अब देखो एग्जाम में ना आप इसको डायरेक्ट करना, देखें ना, जैसे चालीस परसेंट छत्तीस और चार आपको चाहिए कि कितना डिफरेंस है, तो छत्तीस इंटू चार जो ये वाला फैक्टर ना, सीधा आप ये वाला फैक्टर निकाल दो, आंसर आ जाएगा। इतना तो मैंने आपको सम, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए किया है। चार जीरो उड़नछू कर दो यहाँ से, टू टू चार, थर्टी सिक्स फोर जा छत्तीस चौके एक सौ चौवालीस ना, एक सौ चौवालीस, हाँ छः चौके चौबीस, हाँ ठीक है, और यहाँ पे एक जीरो, चौदह सौ चालीस है क्या, हाँ ये रहा, ये हो गया आंसर, ठीक है। चलिए एक और लिखते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन्थ पे आते हैं। The difference between the single discount, देखो वही क्वेश्चन है ये भी, thirty percent on five hundred fifty and two successive discount. देखो एक तीस परसेंट का डिस्काउंट है, पांच सौ पचास रुपए के बिल पे एक तीस परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है, एक बीस और दस का दे रहा है, कौन सा बेटर होगा? तो हम कुछ नहीं, हम सीधा क्या करेंगे, पांच सौ पचास लेंगे और ये जो सक्सेसिव डिस्काउंट का वो जो फैक्टर होता है twenty into ten upon hundred और परसेंट, तो परसेंट को नीचे करो, हटाओगे इसको तो नीचे सौ लगाओगे, ये हटाना मत भूलना नहीं तो गलत हो जाएगा आंसर। चार जीरो काट दो, एक दो तीन ये जीरो है, एक दो और तीन ये चला गया, ठीक है। तो यहाँ बचा कितना, पचपन दुनी, पचपन दुनी एक सौ दस और नीचे ये, तो डिफरेंस कितने रुपए का आ गया, ग्यारह रुपए का। थर्टी पे आ जाओ। What price would a shopkeeper marks on an article costing him rupees two hundred to gain thirty five percent after allowing a discount of twenty five percent. देखो कहता है कि एक दुकानदार कॉस्ट प्राइस कितना लगा देता है, दो सौ रुपए, ठीक है, दो सौ रुपए जो है उसका क्रय मूल्य है। कहता है उसे पैंतीस percent what price should a shopkeeper mark art, उसका एमआरपी कितना रखे, कहता है एमआरपी बताओ कितना रखे, कितना मार्क करे, अंकित करे कि उसे पैंतीस परसेंट का लाभ भी हो जाए जबकि वो पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट दे। तो आप इसको ना एक लाइन में पहले ऐसे लिख लो, सीपी एसपी एमआरपी, हिंदी वाले लोग समझ रहे हैं ना, सीपी क्रय मूल्य, एसपी विक्रय मूल्य, एमआरपी अंकित मूल्य। तो पैंतीस परसेंट पहले प्रॉफिट चाहिए भाई, पैंतीस परसेंट को पहले ओपन कर लो, ऐसे काट दो, पांच सत्ते पैंतीस, पांच से काटोगे बीस आएगा, ठीक है। जब लाभ हानि कहते हैं तो नीचे क्या होता है, क्रय मूल्य, तो बीस रुपए की चीज पे वो सात रुपए प्रॉफिट लेके सत्ताईस रुपए में बेचना चाहता है, लेकिन वो पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट भी देना चाहता है, पच्चीस परसेंट एक बटे चार, और जब डिस्काउंट होता है तो नीचे ये एमआरपी होता है, मतलब वो चार रुपए की चीज पे एक रुपए का डिस्काउंट देके तीन रुपए में बेचना चाहता है। अब इन दोनों, ये दो एक रेशियो था, एक रेशियो ये था, इनको सेम करो, जो ये कॉमन है ना, सेलिंग प्राइस एक वस्तु का दो तो होगा नहीं, तो इन दोनों को सेम करो। तो इसको यदि मैं नौ से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये भी सत्ताईस हो जाएगा, तो नौ यहाँ भी करना पड़ेगा। तो ये बीस आ गया, ये सत्ताईस आ गया और ये छत्तीस आ गया, ठीक है।
तो हमारा जो सामान है ये ये बीस रुपए का तो नहीं है, कितने का है, दो सौ का है, तो दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंकित मूल्य एमआरपी में भी दस से करो तो कितना आएगा, तीन सौ साठ। ये आ गया आपका तीन सौ साठ। क्लियर। चलिए आगे, चलिए थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A person deposit deposited rupees four hundred for two year, तो उसने चार सौ रुपये डिपॉजिट किया दो साल के लिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें नहीं पता, आर ले लेते हैं अपॉन हंड्रेड, प्लस करो। फिर पाँच सौ पचास रुपये डिपॉजिट किया चार साल के लिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, है ना। देखो receipt the rate of interest per annum is, rate find करने के लिए कह रहा है, ठीक है। बारह सौ को उसने छः साल के लिए आर परसेंट पे, तो जो टोटल उसे इंटरेस्ट मिलता है वन जीरो टू जीरो, ठीक है। बस अब हमें इसको काटना है। देखो वन बाई हंड्रेड, देखो डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, ठीक है। यहाँ भी डबल जीरो से डबल जीरो काट दो, ईजी हो जाएगा। एक जीरो से एक जीरो काट दो तो ये कितना आ जाएगा, एट आर. ये कितना आएगा, देखो एक सौ दस, एक सौ बीस आएगा, तो ये आ जाएगा। देखो पाँच चौके बीस और पाँच चौके बीस, दो सौ बीस आएगा ना, तो दो सौ बीस यदि आएगा तो एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, तो तुम्हारा आएगा ट्वेंटी टू आर प्लस वार्षिक बहत्तर, उनसठ वार्षिक बहत्तर आएगा ना, R equal to one zero two zero. अब ऐड कर दो, आ, देखो कितना आएगा, बाईस आठ तीस, तो आ जाएगा दो सात तीन दस आर इतना आएगा, और ये वन जीरो टू जीरो, तो ये तो कट ही जाएगा, तो आएगा दस परसेंट। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ओहो, ये दस परसेंट, तो थर्टी सेकेंड पे आते हैं जी। बार बार कंप्यूटर हैंग क्यों हो रहा है? The simple interest on a sum for five year is one fourth of the sum. कह रहा है कि जो सिंपल इंटरेस्ट है वो सम का वन फिफ्थ है, वन फिफ्थ जैसे ये है ना, किसका, सम का, सम मतलब उस राशि का, मतलब ये वो राशि है प्रिंसिपल, मीन्स प्रिंसिपल और आगे आपका सिंपल इंटरेस्ट। पाँच रुपए पे एक रुपए आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। कितने ईयर में, one fourth of the sum for five year, पाँच साल में, ईयर पर पता चल गया फाइव ईयर्स। तो हमें बताना है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ठीक है। तो भाई सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, आप लगा दो, प्रिंसिपल पाँच रुपये और आपका जो इंटरेस्ट आया है वो एक रुपये आया है, तो एक यहाँ लिख दो, और आर इतना आर ले लो इसको, टाइम कितना है फाइव ईयर अपॉन हंड्रेड, पच्चीस पच्चीस, पच्चीस से काटोगे तो चार आएगा, चार यहाँ मल्टीप्लाई होकर फोर are चार परसेंट आ जाएगा। तो ये रहा।
The difference between the compound interest and the simple interest on a sum of rupees thousand. देखो एक हजार रुपये है, इस पे कह रहा है दस टू ईयर पे जो डिफरेंस है सिंपल इंटरेस्ट का और कंपाउंड इंटरेस्ट का वो दस परसेंट है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बताओ। अब देखो पहले मैं ना क्या करता हूँ, ऑप्शन से ही ले लेता हूँ, दस परसेंट लेता हूँ। यदि मैं इसका दस परसेंट लूंगा तो यहाँ पे सौ आएगा और सौ का दस परसेंट दस रुपये आएगा, it means ten percent he answer है। टेन परसेंट लेना ईजी था इसलिए मैंने टेन परसेंट लिया, यदि नहीं होता तो मैं पाँच परसेंट लेके देख लेता तो मुझे पता चल जाता मामला, ठीक है। यदि पाँच पर, यदि यहाँ पे क्या होता कि छोटा आता, देखो टेन परसेंट मैंने यहाँ ऑप्शन से लिया वो आ गया, टेन परसेंट काटना ईजी था, नहीं होता तो मैं पाँच परसेंट लेके देख लेता तो ईजिली आ गया, it means ten percent answer था, ठीक है ना। चलो, the difference between simple interest and compound interest on a sum of money at four percent per annum for two year is eight rupees. देखो कोई एक प्रिंसिपल है चार परसेंट यानी फोर परसेंट कितना होगा, one by twenty five, four percent को ऐसे काटोगे तो, तो यानी यहाँ पे ये एक आएगा, ये पच्चीस आएगा और ये छः सौ पच्चीस आएगा। याद है ना आपको, सिखाया हुआ मैंने आपको। ये यहाँ नीचे लिखते हैं और ये ऊपर वाला यहाँ लिखते हैं, फिर यहाँ से यहाँ आने के लिए पलट के मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेंटी फाइव बाई वन तो छः सौ पच्चीस आएगा। अब कहता है ये आठ होना चाहिए टू ईयर का डिफरेंस, तो आठ मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ भी कर दो, तो मल्टीप्लाई करो कितना आएगा प्रिंसिपल, आठ पंचे चालीस, चार आठ दूनी सोलह, चार बीस, दो आठ छः अड़तालीस, दो पचास, तो ये रहा, ठीक है। थर्टी सेवन पे आ जाते हैं। The difference between the simple interest and compound interest on sum of money for two year, ठीक है, four percent per annum is eight hundred, ठीक है, four percent one by twenty five होता है, तो ये वन हो गया, ये ट्वेंटी फाइव हो गया, ये छः सौ पच्चीस हो गया। अब ये कह रहे हैं ये आठ सौ होना चाहिए, तो आठ सौ से मल्टीप्लाई कर दो, आठ सौ हो जाएगा डिफरेंस, ठीक है। तो प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, आठ सौ यहाँ भी मल्टीप्लाई करोगे तो छः सौ पच्चीस में आठ सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो आता आएगा पाँच हज़ार और ये डबल जीरो और, तो दो दो चार एक पाँच जीरो, कितना इस पर तीन दो, ये वाला आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, थर्टी एट पे आओ। A sum of rupees eight hundred eight thousand will amounts to that much in two year if the interest is calculated every year. The rate of uh, compound interest, compound interest पे देखो आठ हजार है, ठीक है, दो साल में ये आठ हजार आठ सौ बीस हो गया, तो भाई इंटरेस्ट कितना मिला, आठ सौ बीस रुपये का ही तो इंटरेस्ट मिला, माइनस करके देख लो, ठीक है। तो रेट ऑफ, हमें बताना है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा। देखो बहुत ही ईजी है, जब भी मैंने बताया ना आपको सिखाया है कि जब भी टू ईयर का दे रखा है और ये आठ हजार रुपये कितना हो गया, आठ इतना हो गया। टू ईयर का है ना, तो पहले ये कट रहा है तो काट लो, जीरो जीरो काट दो और काटो, चार से काटो, चार दूनी आठ, डबल जीरो, इसको काटो, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार एकम चार। टू ईयर का है तो रूट निकाल दो, थ्री ईयर का होता तो क्यूब निकाल देते। दो सौ का आ, दो, दो चार से काटा था हमने, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार एकम, नहीं गलती कर दिया इसको काटने में, दो चौके आठ, चार से काटो, दो से काटोगे दो चौके आठ, दो चौके आठ और दो एकम दो, हाँ टू से काट रहा है, ठीक है ये तो बीस आ जाएगा इसका, और चार सौ इकतालीस इक्कीस का square, square, square two year में हुआ है, सॉरी टू ईयर में हुआ है, तो बीस रुपये लगा के इक्कीस रुपये मिला, तो एक ही रुपये तो इंटरेस्ट मिला ना, तो बीस रुपये लगा के यदि एक रुपये इंटरेस्ट मिलता है तो पाँच परसेंट होता है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे पाँच परसेंट आएगा, पाँच परसेंट ये रहा, थर्टी नाइन पे चलता है। An amount of money appreciates to that much, देखो एक कुछ पैसे थे वो चार साल में कितना हो गया सात हजार, और फिर यही पैसा आठ साल में कितना हो गया, आठ साल में आ, ये हो गया दस हजार, ठीक है। कह रहा था initial amount of money was, initial amount क्या है पैसे का, ठीक है भाई, यहां से यहां तक चार साल है और यहां से यहां तक ये पूरा आठ है, तो यहां से यहां तक ये चार साल होगा। जब भी गैप सेम हो, यहां भी चार साल यहां भी चार साल, तो आपको कुछ नहीं, क्या करो भाई, आप खुद ही सोचो, एक कुछ रुपए है, जैसे बैंक कहता है कि हम पांच साल आप अपना पैसा छोड़ दो डबल करेंगे, तो अगले पांच साल छोड़ेंगे तो फिर तो डबल होगा ना। तो कहने का ये मतलब, यदि टाइम का रेश यहाँ पे सेम है, डिस्टेंस ये ये हमेशा टाइम इन दोनों के बीच का सेम है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इसको काटो और रेशियो निकाल लो। ये सेवन रेशियो टेन आ गया, तो पीछे भी ये सेवन रेशियो टेन रहेगा क्योंकि टाइम सेम है। हमेशा जब भी टाइम सेम होगा तो आप यही करना, रेशियो निकाल लेना, तो जो रेशियो पीछे का वही आगे का वही पीछे का होगा, तो ये भी सेवन रेशियो टेन, मतलब सात रुपए दस रुपए हो गया चार साल में, ठीक है। लेकिन ये दस रुपए तो नहीं था, ये था सात हजार रुपए, तो चार दस को सात हजार कैसे बनाओगे, सात और डबल जीरो से मल्टीप्लाई करके, तो यहां भी करो सात सौ से मल्टीप्लाई, उनचास सौ आ जाएगा आंसर आपका। थर्टी पे आ जाओ, फोर्टी पे आ जाओ। अब mixture contain spirit and water, spirit है और वाटर है थ्री रेशियो टू में। If it contain three litre more spirit, यदि इसमें स्प्रिट जो है तीन लीटर ज्यादा होता than water, the quantity of spirit in the mixture is, तो बताओ स्प्रिट में, ठीक है कि स्प्रिट कितना होता। अभी देखो ये स्प्रिट कितना ज्यादा है, एक लीटर ज्यादा है ना, हमें तीन लीटर करना है, तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो तीन यहाँ भी कर दो, तीन यहाँ भी कर दो, तो स्प्रिट हो गया नौ लीटर, वाटर हो गया सिक्स लीटर। किसका इसने पूछा, स्प्रिट का, नौ लीटर, आंसर आ गया, ठीक है। तो इसमें हमने ट्वेंटी टू से फोर्टी तक किया है, कंप्यूटर फेल हो रहा है इसलिए इसे मुझे पार्ट वाइज पार्ट करना पड़ रहा है। अभी इस वीडियो को करने के बाद हम लोग कंप्यूटर को ठीक करेंगे। तो इस वाले लेक्चर नंबर टू में, टेस्ट नंबर टू में हमने ट्वेंटी टू से फोर्टी तक का आंसर किया है। नेक्स्ट वीडियो में आपको फोर्टी टू फिफ्टी का मिल जाएगा आंसर। Thank you.